दिल्ली-Meerut Expressway पर फर्राटा भरने वालों के लिए एक अहम खबर आई है। जी हां, दरअसल 25 दिसंबर से हाईवे पर टोल की वसूली शुरू कर दी जाएगी। अब तक दिल्ली से मेरठ, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, देहरादून जाने वाले तमाम लोगों को इस एक्सप्रेसवे पर टोल नहीं देना पड़ रहा था, लेकिन अब एनएचएआई ने फैसला किया है कि 25 दिसंबर से टोल की वसूली शुरू हो जाएगी और इसके लिए भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इस एक्सप्रेसवे पर प्रति किलोमीटर के हिसाब से टोल वसूला जाएगा। वहीं दिल्ली से मेरठ तक की कार, जीप और वैन की टोल दरें एक सौ चालीस रुपए रहेंगी, जबकि डासना से मेरठ जाने के लिए साठ रुपए टोल देना पड़ेगा। हालांकि आपको बता दें कि दिल्ली मेरठ हाईवे बनने के बाद अभी तक एक एक्सप्रेसवे का ट्रायल चल रहा था, लेकिन पिछले एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को इस एक्सप्रेसवे को आम जनता के लिए खोल दिया गया था। ये पूरा एक्सप्रेसवे फास्टैग से लेस होगा, यानी दिल्ली के सराय काले खां से मेरठ तक के लिए एक सौ चालीस रुपए, साथ ही गाजियाबाद से मेरठ तक के लिए, अ, नब्बे रुपए और डासना से मेरठ तक के लिए साठ रुपए टोल देने होंगे। ऐसे में पश्चिमी uttar pradesh और उत्तराखंड को दिल्ली से जोड़ने की कवायद साल दो हज़ार आठ से ही शुरू हो गई थी। दो हज़ार चौदह में दिल्ली-मेरठ एक्सप्रेसवे का काम तेजी से शुरू कर दिया गया था और साल दो हज़ार पंद्रह में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने इस प्रोजेक्ट की नींव रखी। कोरोना वायरस के चलते हुए लॉकडाउन की वजह से इस प्रोजेक्ट को पूरा होने में एक साल की देरी लगी, लेकिन अब यह जनता के लिए पूरी तरह से तैयार है।